तो स्वाइगर दोस्तो मैं हूँ आपके साथ आरकेडेकनिकल लची हाँ दोस्तो इस प्रकार से अपने किसी भी एंट्रेज में गेमिस पेस टर्बु को इंस्टॉल करके अप्रडवास के जो गेमिंग परफॉर्मेस दोस्तो उसको बहुत ज्यादा इंप्रूव कर सकते और बना सकते दोस्तो आप देख सकते हैं कि इस प्रकार का दोस्तो बहतरीन इंट्रफेस आपको इस गेमिस पेस टर्बु का देखने को मिलने वाला तो बहुत अगमाल का वीडियो माला दोस्तो चले वीडियो करते हैं स्टार्ड बना किसी देरी के तो सबसे पहले दोस्तो आप देख सकते हैं GameSpaceTurbo.zip की यह file है तो इस zip file के दोस्तों आपको extract करने के लिए एक application की जो रत पड़ेगी जिसका नाम है ZArchiver जिया है दोसो ZArchiver आप अपने device में इस्टाल कर लिजिए देने यहां पर आपको कर लेना है download वाले folder को open, download वाले folder open करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको वो GameSpaceTurbo की जो zip file वो देखने को मिल जाएगी इसको सिंपल से आपको कर देना है extract here, जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आपको GameSpace.apk की file देखने को मिल जाएगी इस ap.file को दोस्तों आपको कर लेने simple से click, click आप जैसे करेंगे दोस्तों यहां पर से आपको अनरे new started from okay package installer पर देना है and need you still करेंगे दोस्तों यहां पर से आपको install का इंट्रफरेस आ जाएगा इन इस्ट्रॉल के बड़न पे आपको कर देना है क्लिक अभी दोस्तो इसको डारेक्टल आपको उपन नहीं करना है अगर डारेक्टी उपन करते दोस्तो दैन आपके डिवाज में प्रॉपरली वर्कर नहीं कर भाएगा आपको सिंपल से डन करना है डन करने के बाद दोस्तो home screen पे चलिए आना है home screen पे आने के बाद दोस्तो game space आपको कुछ इस प्रकार से एक AP के file देखने को मिल जाएगी इस AP के file को दोस्तो simple इससे मैं आपको यहाँ पर home screen पिला कर दिखा देता हूँ इसकी app info पे चलिए आनी है जिए दोस्तो long press करेंगे app info पे चलिए आने के आने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको क्लिक करने दना आपको देखने को मिल जाएगा storage storage को दोस्तो आपको allow access to media only बाद कर देने जिए डूस्तो जैसे आप allow access देंगे इसको यहाँ पर से permission से हो चुका आपका account complete आपको simple से back आजानी है back आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक option आपको देखने को मिल लगा battery usage का जी यहाँ दोस्तों battery usage पर आने के बाद आपको background activity को दोस्तों इसको allo करा देना है जैसे दोस्तों इसको allo access देंगे देने यहाँ पर से दोस्तों यहाँ पर से भी हो चुका account complete आपको back आजानी है completely complete आने के बाद दोस्तों अब आपको gamespace.apk की file है जो apk file दोस्तों इसको कर लेना है simply say click करके open जिया दोस्तों जैसे आप open करेंगे कुछ इस परकार से आपको interface देखने को मिल जाएगा अब आपको क्या करने के लिएक दोस्तों इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों एड को option add पर आपको again click करने के बाद आपको game space दोस्तों वह load लेगा देन आपको जितनी भी application दोस्तों आपके device में install device सो कर देगी just सिम्पली से जिस भी गेम को दोस्तो एड करना उसको सिम्पली से यहाप पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तो जैसी मैंने डॉक्टर राविंग दोस्तो बाइग्जाम्पल ग्ले मैंने दिखा दी आप देख सकते दोस्तो मैंने जैसी गेम को एड करा वो मेरे दोस्तो home screen पे आ चुक है तो आप देख सकते दोस्तो जो मारा game है वो properly यहाँ पर से setup हो चुक है देने आपर back आ जानी है back आने के बाद दोस्तो setting में आ जी आनी है setting में आने के बाद दोस्तो automatically boost यहाँ पर का option देखने को मिल जागा automatic boost पे दोस्तो इसको permission दे देनी है जैसी permission देंगे द crop जो भी आपको दिक्कत होती है दोस्तो lag hang जो भी दिक्कत होती है वो बहुत यह संसी fix हो जाने वाली है तो कुछ दर प्रगार्च दोस्तो वीडियो धन्ने मात thanks for watching